Hello everyone, welcome to my YouTube channel और मैं हूं आपकी दोस्त सुनीता।
तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी स्मूदी शेयर करने वाली हूं जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, फुल ऑफ न्यूट्रिशन है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स है, फाइबर है, मिनरल्स है, विटामिन्स है, प्रोटीन्स है, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, आपकी हेल्थ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। तो दोस्तों अगर आप इस स्मूथी को जो भी आप जो है ब्रेकफास्ट खाते हो उसकी जगह पे रिप्लेस कर दोगे तो कुछ ही दिनों में देखोगे कि बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। ये टारगेट करेगी आपकी belly fat को, जितनी भी belly fat है वो ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ये डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर देती है, जिसके कारण जितने भी आपकी फ़ैट जमा हो जाती है वो धीरे धीरे कम हो जाते हैं। दोस्तों ये बहुत ही अमेजिंग स्मूदी है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, खुद ब खुद आपको रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों इस स्मूथी के लिए सबसे पहले आपको लेने हैं दो टेबलस्पून ओट्स के। ओट्स में होता है फाइबर, एंटीऑक्सीडेंट्स, प्रोटीन। ये ब्लड शुगर लेवल को लो करता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को लो करता है। इसमें विटामिन, मिनरल्स होते हैं जो कि हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो आपको इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर रख के रोस्ट कर लेना है। आप ज़्यादा रोस्ट करके भी एक कंटेनर में भर के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं दोस्तों इसको। और जब भी आपको यूज़ करना है आप फ्रिज में से निकालिए और दो टेबलस्पून का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने इसको अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया है। अभी हम इसमें बाकी की चीज़ों को भी ऐड करेंगे। तो दोस्तों इसके बाद आप एक मिक्सी का जार ले लीजिए, उसमें जो रोस्ट किए हुए ओट्स है उसको डाल देंगे। और इसके बाद आपको लेने हैं खजूर, दो से तीन खजूर यानी कि डेट्स को ले लेना है, सीड्स को निकाल देना है। इसमें बहुत ज़्यादा फाइबर होता है और जो कि हमारे लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसके बाद आपको लेना है एक एप्पल, मीडियम साइज़ का आपको एप्पल लेना है, स्किन के साथ अच्छी तरह से धो के उसको पीसेस में कट कर लेना है। तो दोस्तों हम सबको पता है एप्पल बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, मॉर्निंग में खाने से हमारी हेल्थ बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है। इसको इस तरह लेने से आपकी स्किन, आपके हेयर भी बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। तो इसके बाद आपको लेना है कोकोनट मिल्क। तो दोस्तों यहाँ पे जो मैं कोकोनट मिल्क ले रही हूँ इसमें कोई भी शुगर नहीं है। तो दोस्तों आप इसकी जगह पर आलमंड मिल्क या फिर नॉर्मल मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं। एक बात का ध्यान रखना है कि उसमें कोई भी आ, मीठा ना हो और ना ही उसमें कोई फ़ैट हो। फ़ैट फ्री आपको दूध का लेना है और सभी चीज़ों को मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद एक चीज़ हम इसमें और ऐड करेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है फ़ैट लूज़ करने में। तो दोस्तों इसके बाद आपको डालने हैं इसमें चिया सीड, जो कि बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होते हैं। ये आपके ना केवल फैट को कम करते हैं बल्कि आपके चेहरे के ऊपर बहुत अच्छा सा ग्लो देते हैं और बालों के लिए भी बहुत ज़्यादा बेस्ट होते हैं। तो यहाँ पे जो है मैं हाफ टेबल स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें डालूंगी। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, बहुत ही क्रंची क्रंची लगते हैं। जब आप इस ड्रिंक को पियेंगे बहुत ही टेस्टी ड्रिंक है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल बेकार है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। इस तरह से आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.